अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Manahil tailor. आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल और प्यारा सा नेक डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम गले को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो मैंने बुकरम लिया है इसकी लंबाई मैंने सिक्स पॉइंट हाफ इंचज़ पे ली है, यानी साढ़े छः इंचज़ पे, और इसकी चौड़ाई हमने यहाँ पे नाइन इंचज़ ली है। अब इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से और गले के लिए यहाँ पे निशान लगा लेंगे। गले की चौड़ाई मैंने यहाँ पे साढ़े तीन इंचज़ ली है, यानी थ्री पॉइंट हाफ इंचज़ पे, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। और गले की लंबाई यहाँ पे मैंने फाइव पॉइंट हाफ इंचज़ पे ली है। अच्छा, यहाँ पे मैं सिंपल गोल गला बना रही हूँ। आपको जिस टाइप का गला पसंद हो, यानी स्क्वायर में, वी में या गोल में, आप उस तरह का जो है वो गला इस डिज़ाइन के ऊपर बना सकते हैं। अब यहाँ पे हमने दोनों निशानों को इस तरह से मिला देना है और हमने यहाँ पे बनाना है राउंड गला, तो हमने उसके लिए यहाँ पे निशान लगा लेना है। अब एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग का निशान लगाएंगे और उसकी सिंपल कटिंग कर लेंगे। गले को कपड़े के ऊपर पेस्ट करने के बाद हमने जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा रखा हुआ था उसको हम इसके ऊपर इस तरह से फोल्ड करते हुए सिलाई करते हुए जाएंगे। गले को हमने यहाँ पे इस तरह से रेडी कर लिया है। अब सेंटर के लिए हमने जो पट्टी रेडी की है मैं आपको वो दिखा देती हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैंने प्रिंटेड फैब्रिक यूज़ किया है, आपके पास जिस टाइप का फैब्रिक हो आप यूज़ कर सकते हैं। अब अंदर की तरफ जो हमने बुकरम पेस्ट किया हुआ है, इस पट्टी की चौड़ाई हमने यहाँ पे वन इंच ली है, लंबाई अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा रखा था उसको हमने इस तरह से फोल्ड करते हुए इसको अच्छे से आयरन कर लिया है, ये देखिए इस तरह से। और इसकी जो टोटल लेंथ मैंने यहाँ पे ली है वो मैंने थर्टीन इंचेस ली है। आप अपने हिसाब से ये लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद डिज़ाइन बनाने के लिए हमने स्क्वायर पीसेस रेडी किए हुए हैं। एक का साइज़ हमने बड़ा रखा है और एक का साइज़ हमने छोटा रखा है। जो बड़े साइज़ का है उसकी लंबाई और चौड़ाई हमने यहाँ पे ढाई इंचेस ली है और जो दूसरा पीस है उसकी लंबाई और चौड़ाई हमने पौने दो इंच ली है, इस तरह से। उसके बाद डिज़ाइन हमने कुछ इस तरह से बनाना है कि इस तरह से हमने इसके ट्रायंगल बना लेने हैं। पहले एक बना के रखना है, उसके बाद फिर दूसरे पीस का बनाना है। अच्छा, यहाँ पे मैं प्रिंटेड फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ, आप कंट्रास्ट में जो है वो दो कलर के फैब्रिक प्लेन भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए जो बंद वाली साइड है उसको हमने बंद वाली साइड की तरफ रखा है, यानी दोनों पीसेस के फेसेस को हमने इस तरह से रखना है और एक साइड से बिल्कुल छोटे वाले ट्रायंगल को मिलाते हुए नीचे से और साइड से मिलाते हुए इस तरह से स्टिच कर लेना है। सेम इसी तरह से हम दूसरा पीस रेडी कर लेंगे। अब देखिए जो साइड ओपन है और जो साइड बंद है वहीं पे हमने दूसरे पीस को भी इसी तरह से सेट कर लेना है और नीचे से और किनारे से बिल्कुल बराबर करके रखना है ताकि दूसरी साइड का जो हिस्सा है वो ज़्यादा चौड़ा नज़र आए, इस तरह से। इसी तरह से हमने सारे पीसेस जो है वो रेडी कर लेने हैं।
तो ये देखें, इस तरह से हमने सारे पीसेस रेडी कर लिए हैं एक ही तरह के। उसके बाद हमने एक शर्ट का फ्रंट वाला हिस्सा लेना है और इसके सेंटर के ऊपर जो क्रीज बनी हुई है आयरन करने के बाद, उसके ऊपर मैं टेलर चौक की मदद से निशान लगाते हुए इसको थोड़ा सा डार्क कर लूँगी ताकि हमें पट्टी स्टिच करने में आसानी हो। अब हमने इसी निशान के ऊपर पट्टी को इस तरह से सेट कर लेना है और ऊपर से गले को भी हम चेक कर लेंगे कि कितनी लंबाई पे आ रहा है, यानी पट्टी जो है वो गले के अंदर आनी चाहिए। तो उसी हिसाब से हम पट्टी को यहाँ पे सेट कर लेंगे। इस तरह से रखने के बाद ये देखें थोड़ा सा नीचे की तरफ जो है वो अंदर की साइड है। अब इसी के हिसाब से हम इसको यहाँ पे पिन के साथ सेट कर लेंगे, बिल्कुल सेंटर पे। अब सबसे पहले सेंटर पे हम एक रफ सिलाई लगा लेंगे जिसको हम बाद में खोल लेंगे। इससे क्या होगा कि आपकी सिलाई जो है वो काफ़ी फिनिशिंग के साथ लगेगी और आपका डिज़ाइन जो है वो भी फिनिशिंग के साथ बनेगा। आप चाहें तो इस पट्टी को जो है वो फैब्रिक ग्लू के साथ भी पेस्ट कर सकते हैं। अब सिलाई को यहाँ पे एंड करने के बाद जिस साइड की तरफ हमने ट्रायंगल को स्टिच नहीं करना वहाँ से हम सिलाई को लगाना स्टार्ट करेंगे। ये देखें इस तरह से। अब इसी सिलाई को हम दूसरी साइड की तरफ लेके जाएंगे। अब सुई को इस तरह से अंदर की तरफ करते हुए ऊपर की साइड मोड़ लेंगे और इस तरह से ट्रायंगल को रखते हुए इसको सिलाई कर लेंगे। इस तरह से रेडी करने के बाद अब हमने ऊपर की साइड गले को स्टिच कर लेना है। इस तरह से गले को हम सेंटर की तरफ रखेंगे और उसको पिन के साथ पहले अच्छे से यहाँ पे सेट कर लेंगे। इस तरह से सेट करने के बाद अब सिंपल हम गले के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हमने एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए। और यहाँ पे गले के ऊपर इस तरह से छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे ताकि पलटने के बाद गले में फिनिशिंग आए।
अब इसको इस तरह से पलट लेंगे और अच्छे से आयरन कर लेंगे। तो इस तरह से देखें हमने गले को रेडी कर लिया है, तुरपाई भी कर ली है। अब जहाँ ट्रायंगल लगे हुए हैं वहाँ पे आप चाहें तो सेंटर की तरफ पर्ल्स को भी स्टिच कर सकते हैं। होप कि मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।